तो कैसे हो साथियों? तो इस Topic Wise सीरीज में, इस वीडियो में हम जनवरी मंथ के सभी इंपॉर्टेंट days और उनकी Themes को रिवाइज करने वाले हैं। आप में से कोई वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो आपको बता दूं, Topic Wise सीरीज हमने स्टार्ट की है और Topic Wise में भी मंथली वाइज, जैसे हर मंथ के days आपको अलग मिलेंगे, हर मंथ के अवार्ड्स, हर मंथ के अपॉइंटमेंट्स, मिलिट्री एक्सरसाइज, जो भी टॉपिक बनते हैं वो आपको अलग अलग मिलेंगे। तो चलिए टाइम को वेस्ट न करते हुए स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला प्रश्न क्या है, और हाँ, इन सभी क्वेश्चन का quiz बना करके अपलोड कर दिया आपकी CRACK EXAM Application में, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वहां जाकर के वीडियो को देखने के बाद आप इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर सकते हैं, कभी भी कर सकते हैं, सब कुछ फ्री है वहां पे। तो अभी स्टार्ट करते हैं। अभी हाल ही में वैश्विक परिवार दिवस, ग्लोबल फैमिली डे कब मनाया गया? तो आंसर होगा 1 जनवरी को। तो याद रखना, वैश्विक परिवार दिवस, इसको वैश्विक शांति और साझाकरण के वैश्विक दिवस के रूप में भी मनाते हैं। इसे सन 2000 में शुरू किया गया था। हर साल 1 जनवरी को मनाते हैं ये। और चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में विश्व ब्रेल दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 4 जनवरी को। तो वर्ल्ड ब्रेल डे ये हर साल 4 जनवरी को ही मनाया जाता है। इसे ब्रेल के आविष्कारक लुइस ब्रेल की जयंती को मनाया जाता है। लुइस ब्रेल, इन्होंने ब्रेल लिपि को जन्म दिया था, मतलब वो इसके आविष्कारक थे, जिसके चलते आज दृष्टिहीन लोग भी पढ़ लिख सकते हैं। पहली बार इस दिन को हमने 2019 में मनाया था। आप फिर बताइए, अभी हाल ही में विश्व युद्ध अनाथ दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 6 जनवरी को। तो युद्ध अनाथों की दुर्दशा के बारे में जागरूकता पैदा करने और उनके द्वारा सामना की जाने वाली दर्दनाक स्थितियों को संबोधित करने के लिए ये दिन हर साल 6 जनवरी को मनाया जाता है। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में प्रवासी भारतीय दिवस 2023 ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 9 जनवरी को। तो हर साल 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। ये याद रखना, इस बार 17वां प्रवासी भारतीय दिवस हमने मनाया। और वैसे मनाते क्यों हैं इसको? क्योंकि 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे, उन्हें महानतम प्रवासी की उपाधि मिली है। अच्छा, अब एक प्रश्न का उत्तर करिए कि इस बार प्रवासी भारतीय दिवस ये कहाँ पे मनाया गया? फिर बताइए, अभी हाल ही में विश्व हिंदी दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 10 जनवरी को। तो हर साल 10 जनवरी को वर्ल्ड हिंदी डे के रूप में मनाया जाता है। हिंदी शब्द की जो उत्पत्ति है ये फारसी शब्द से हुई थी, जिसका मतलब होता है सिंधु नदी की भूमि। अच्छा, ये दिन हम 10 जनवरी को ही क्यों मनाते हैं? क्योंकि 10 जनवरी 1975, 75 में पहला विश्व हिंदी सम्मेलन ये नागपुर महाराष्ट्र में हुआ था, इसीलिए 10 जनवरी को मनाते हैं। और 2006 में तत्कालीन जो हमारे प्रधानमंत्री हुआ करते थे मनमोहन सिंह जी, उन्होंने 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस के रूप में घोषित किया था। अच्छा, वैसे राष्ट्रीय हिंदी दिवस भी होता है, वो हम कब मनाते हैं? 14 सितंबर को। फिर बताइए, अभी राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2023 की थीम क्या है? तो आंसर होगा वैश्विक कल्याण के लिए वैश्विक विज्ञान। एक्चुअली में हमारे केंद्रीय जो मंत्री हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह, अभी उन्होंने राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2023 की थीम को लॉन्च कर दिया है।
जो क्या है? वैश्विक कल्याण के लिए वैश्विक विज्ञान। अब आप पूछोगे ये नेशनल साइंस डे कब मनाते हैं? तो आंसर होगा 28 फरवरी को। 28 फरवरी को ही क्यों मनाते हैं? तो भारत के महान साइंटिस्ट हुआ करते थे सीवी रमन जी। उन्होंने 28 फरवरी 1928 को रमन इफेक्ट की खोज की थी, जिसके लिए उन्हें दो साल बाद 1930 में फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार भी मिला था। अब ये तो हो गया राष्ट्र विज्ञान दिवस, इसकी थीम जरूर याद रखना। एक वर्ल्ड साइंस डे भी होता है, 10 नवंबर को होता है वो। फिर बताइए, अभी हाल ही में राष्ट्रीय मानव तस्करी जागरूकता दिवस 2023 ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 11 जनवरी को। तो 11 जनवरी को हर साल national human trafficking awareness day के रूप में मनाया जाता है और ये दिन मानव तस्करी के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए है। मनाने का उद्देश्य है मानव तस्करी पीड़ितों की दुर्दशा के बारे में जागरूकता बढ़ाना और उनके अधिकारों को बढ़ावा देना और उनकी रक्षा करना। फिर बताइए, हाल ही में राष्ट्रीय यूथ दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 12 जनवरी को। तो हर साल 12 जनवरी को हम ये नेशनल यूथ डे के रूप में, राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाते हैं। इस दिन स्वामी विवेकानंद जी की जयंती होती है। बात करें इस बार की थीम क्या है? विकसित युवा विकसित भारत। और प्रधानमंत्री जी ने अभी 26वां राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन कहाँ पे किया? कर्नाटक के हुबली धारवाड़ में। ये भी ध्यान रखना। अच्छा, ये तो हो गया नेशनल यूथ डे। हम इंटरनेशनल यूथ डे कब मनाते हैं? 12 अगस्त को। उस दिन हाथी दिवस भी होता है। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं कि अभी हाल ही में सशस्त्र बल भूतपूर्व सैनिक दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 14 जनवरी को। तो भारत में हर साल 14 जनवरी को आर्म्ड फोर्स वेटरन डे के रूप में मनाया जाता है। और ये दिन 14 जनवरी को ही क्यों मनाते हैं बात करें तो हमारे जो पहले कमांडर इन चीफ थे फील्ड मार्शल के एम करियप्पा, वो रिटायर्ड हुए थे इस दिन, इसीलिए। तो सिंपल सा याद रखना है, सशस्त्र बल भूतपूर्व सैनिक दिवस हम 14 जनवरी को मनाते हैं और हमारे पहले जो कमांडर इन चीफ थे वो बने थे के एम करियप्पा। फिर बताइए, अभी हाल ही में भारतीय सेना दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 15 जनवरी को। तो हर साल 15 जनवरी को ये आर्मी डे के रूप में मनाया जाता है। इस साल भारत इसका 75वां संस्करण मना रहा है और इस साल सेना दिवस के उपलक्ष्य में पहली बार दिल्ली के बाहर बंगलुरु में परेड का आयोजन भी किया गया। फिर बताइए, अभी हाल ही में राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 16 जनवरी को। अच्छा, पिछले साल ही हमने इस दिन को मनाना शुरू किया था जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्टार्टअप इकाइयों को एक भारत का आधार स्तंभ बताते हुए इस दिन को मनाने की घोषणा की थी। फिर बताइए, अभी हाल ही में पराक्रम दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 23 जनवरी को। हर साल 23 जनवरी को पराक्रम दिवस के रूप में मनाया जाता है और 23 जनवरी को ही क्यों? क्योंकि इस दिन सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती होती है। पराक्रम का मतलब होता है शौर्य, तो याद रखना, हो सकता है आपके एग्जाम में प्रश्न शौर्य दिवस के नाम से भी आ जाए, तो यही आंसर करना।
चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश राज्य दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 24 जनवरी को। तो हर साल 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश राज्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। क्यों? क्योंकि 24 जनवरी 1950 के दिन ही संयुक्त प्रांत या यूनाइटेड प्रोविंस को उत्तर प्रदेश का नाम दिया गया था। पहली बार इसे 2018 में मनाया गया था। फिर बताइए, अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 2023 की थीम क्या है? तो आंसर होगा to invest in people priorities education. और आपको याद होगा, अभी हमने पढ़ा भी था, यूनेस्को ने 24 जनवरी 2023 को अफगानिस्तान में उन लड़कियों और महिलाओं को ये दिन समर्पित किया है जो शिक्षा के अधिकार से वंचित हैं। और आपको बताएं, 24 जनवरी को हम और ये इंटरनेशनल एजुकेशन डे 24 जनवरी को मनाते हैं, जबकि नेशनल एजुकेशन डे हम 11 नवंबर को मनाते हैं। और उसी तरह से नेशनल गर्ल चाइल्ड डे ये मनाया जाता है 11 अक्टूबर को। तो ये याद रखना आप। फिर बताइए, अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस इंटरनेशनल कस्टम्स डे कब मनाया गया? तो आंसर होगा 26 जनवरी को। तो हर साल 26 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो इस दिन सीमा शुल्क एजेंसियों की भूमिका और योगदान को याद किया जाता है। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी राष्ट्रीय मतदाता दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 25 जनवरी को। तो हर साल भारत में 25 जनवरी को नेशनल वोटर्स डे के रूप में मनाया जाता है। ये इस बार हम तेरहवां मतदाता दिवस मना रहे हैं। और क्यों मनाते हैं? क्योंकि 25 जनवरी 1950 को भारतीय निर्वाचन आयोग की स्थापना हुई थी, इसीलिए 25 जनवरी को मनाते हैं। इस दिन को मनाने का उद्देश्य साफ है, लोगों को अपने मतदान के प्रति जागरूक करना। सबसे इंपॉर्टेंट रहेगी इस बार की थीम क्या है? तो इस बार की थीम है वोटिंग बेमिसाल है, मैं अवश्य वोट देता हूं। इंग्लिश में बोलोगे तो nothing like voting, I vote for sure. अच्छा, आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइए कि 25 जनवरी को एक और डे मनाया जाता है, कौन सा डे है वो? फिर बताइए, हर साल अंतर्राष्ट्रीय प्रलय स्मरण दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 27 जनवरी को। तो याद रखना, हर साल 27 जनवरी को इंग्लिश में बोलेंगे तो इंटरनेशनल हॉलोकॉस्ट रिमेम्बरेंस डे के रूप में मनाया जाता है। और हर साल ये दिन एडोल्फ हिटलर के द्वारा किए गए अत्याचारों को दर्शाने के लिए मनाया जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप लगभग 6 मिलियन यहूदियों की मौत हुई थी। और इस बार की थीम क्या है? Home and belonging. चलिए बताइए, अभी हाल ही में डेटा गोपनीयता दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 28 जनवरी को। तो हर साल 28 जनवरी को डेटा प्राइवेसी डे के रूप में मनाया जाता है। इस बार ये इसका 17वां संस्करण है। उद्देश्य क्या है इसको मनाने का? आम जनता को डेटा प्राइवेसी के बारे में संवेदनशील बनाना। और इस बार की थीम क्या है? निजता के बारे में पहले सोचे, थिंक प्राइवेसी फर्स्ट। फिर बताइए, अभी हाल ही में विश्व कुष्ठ रोग दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 29 जनवरी को। तो हर साल जनवरी के अंतिम रविवार को ये वर्ल्ड लेप्रोसी डे के रूप में मनाया जाता है, जो इस बार 29 जनवरी को मनाया गया। बात करेंगे इसकी थीम क्या है? Act now and leprosy.
और आप याद रखना, देश से कुष्ठ रोग को खत्म करने का लक्ष्य क्या है? 2027 का है। और अगर आपसे पूछा जाए कि कुष्ठ रोग किस थेरेपी से ठीक हो सकता है, तो मल्टी ड्रग थेरेपी से। और याद रखना, कुष्ठ रोग का ही दूसरा नाम है हैंसन रोग। ये बैक्टीरिया से होने वाला रोग है। और कौन सा बैक्टीरिया? माइकोबैक्टीरियम लेप्री। इसी बैक्टीरिया की खोज की थी हैंसन ने, इसीलिए इस रोग को हैंसन रोग भी कहा जाता है। अच्छा, इसी तरह से कई बार एग्जाम में एक प्रश्न आता है, इमारतों का कुष्ठ रोग किसे कहा जाता है? तो आंसर होगा एसिड रेन को, अम्लीय वर्षा, जिसका पीएच मान भी पूछते हैं कई बार एग्जाम में। पीएच मान होता है 5.4, इसमें होता है सल्फ्यूरिक एसिड, एसिड और नाइट्रिक एसिड। चलिए बताइए, भारत में शहीद दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो आंसर होगा 30 जनवरी को। तो याद रखना, देश में 30 जनवरी 2023 को अभी 75वीं पुण्यतिथि मनाई गई है महात्मा गांधी जी की। और महात्मा गांधी जी की पुण्यतिथि को चिन्हित करने के लिए ही हर साल 30 जनवरी को शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। उनका जन्म 2 अक्टूबर 1869 में पोरबंदर गुजरात में हुआ था। और वैसे मैं आपको बता दूं, भगत सिंह जी, राजगुरु और सुखदेव को सम्मान देने के लिए हर साल 23 मार्च को भी हम शहीद दिवस के रूप में मनाते हैं, क्योंकि 1931 में इसी दिन को उनको फांसी दी गई थी और वो शहीद हुए थे।